हेलो फ्रेंड्स, ये है HW12 smart watch और इस smartwatch में आपको अवेलेबल है एक बहुत ही बेहतरीन स्ट्रैप और साथ ही साथ इसमें आता है मैग्नेटिक केबल्स और एक मैनुअल कार्ड। मैग्नेटिक केबल्स आप अगर रॉन्ग साइड में अटैच करेंगे तो ये आपको कभी भी पिक नहीं करने देगा और राइट साइड में ये ऑटोमेटिकली इसकी मैग्नेटिक पावर इसे पिक कर लेती है। और इसकी मैग्नेटिक पावर इतनी स्ट्रॉन्ग है, जितनी भी अभी तक वॉचेज आती हैं उनमें से HW12 और HW16 की मैग्नेटिक पावर सबसे स्ट्रॉन्ग मानी जाती है। अब इस वॉच में सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, यहाँ आप प्रेस करके वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं और इस वॉच में आते हैं पांच स्टाइल, यानी पांच जो करंट स्टाइल होते हैं वो आप उनमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ से आप जिसको भी सिलेक्ट करना चाहें, जैसे मैं इसको कर लेता हूँ तो वो वॉलपेपर यहाँ पे सेट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आप कस्टम वॉलपेपर भी लगा सकते हैं। कस्टम वॉलपेपर के लिए एप्लीकेशन के जरिए आपको सेटिंग्स करनी होती है, वो बात की बात है। अभी सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसमें ये फर्स्ट जो टैब है, जब आप स्लाइड करेंगे नीचे की तरफ से आपको छह टैब दिख रहे हैं। इसमें फर्स्ट टैब है ब्लूटूथ कनेक्टिविटीज का, यानी ब्लूटूथ कनेक्टिविटीज के माध्यम से आपने अगर किसी को कॉल करना है तो ये फीचर्स को ऑन करना जरूरी होता है। सेकंड फीचर्स है ऑलवेज डिस्प्ले ऑन। ये फीचर्स ऑन होगा तो आपकी डिस्प्ले ऑलवेज ऑन रहेगी, अगर इसे आप बंद कर देंगे तो नॉर्मली जैसे आपकी डेली वॉच वर्क करती है वैसे करेगी। इसके बाद है three second lock. Three second lock को आपने लॉक लगा दिया, अब आप कुछ भी कर लीजिए, यहाँ पे वॉच में कोई वर्कआउट नहीं होगा। इसके लिए आपको अनलॉक करना जरूरी है। Then इसके बाद आता है power off. Power off feature से आपकी वॉच शट डाउन हो जाएगी। इसके बाद आता है फ्लैश, लास्ट वन फ्लैश है और ये है सेटिंग। फ्लैश को भी ऑन करके देख लेते हैं एक बार, ये देखिए। अब आता है सेटिंग फीचर्स, तो सेटिंग फीचर में एक बार जाते हैं। फर्स्ट वन है डिमिंग, यानी आप अपनी जो वॉच है उसकी ब्राइटनेस कम ज्यादा यहां से कर सकते हैं। सेकंड फीचर आता है ब्राइट स्क्रीन ड्यूरेशन, आप यहां से स्क्रीन की जो ड्यूरेशन है वो सेट कर सकते हैं। इसके बाद आता है स्क्रीन ऑफ टाइमिंग, वो भी आप कम ज्यादा यहां से कर सकते हैं। Then phone setting, phone setting में यानी आप म्यूट रखना चाहते हैं, आप वाइब्रेशन मोड रखना चाहते हैं, यानी वो सेट कर सकते हैं। रेज your wrist, आप इस फीचर्स को ऑन करेंगे तो आप अगर वॉच वियर की हुई है तो कलाई को मूव करने पे ही आपका टाइम डिस्प्ले होना शुरू हो जाता है। Then आता है don't disturb feature. इस फीचर को ऑन करने के बाद आप जो नोटिफिकेशन है रिसीव नहीं होंगे, इवन कॉल का नोटिफिकेशन भी आपको रिसीव नहीं होगा। Then ये है साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ से आप साउंड को कम ज्यादा कर सकते हैं और वाइब्रेशन को भी कम ज्यादा यहाँ से कर सकते हैं, सेट भी कर सकते हैं। इसके बाद आता है लैंग्वेज सेटिंग, यहां से आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, आइदर इसे रिमूव कर दीजिए। Then आता कनेक्ट मोबाइल डिवाइस, ये फीचर्स भी आप एप्लीकेशन के माध्यम से यूज कर सकते हैं। इसका काम क्या है कि जब आप इस फीचर को ऑन करेंगे और वियर फिट प्रो को इंस्टॉल करने के बाद आपने डिवाइस को कनेक्ट करना है तो बार कोड को स्कैन करते ही आपकी डिवाइस कनेक्ट हो जाएगी। और एक और बात, कोई भी फीचर आप यूज कर रहे हैं तो इस तरफ स्लाइड करेंगे तो बैक हो जाएगा। ये भी मैंने अभी सीखा बेटा।
देन आता है पासवर्ड। यहाँ से आप वॉच में जो पासवर्ड है वो लगा सकते हैं, यानी जिसे हम पासकोड कहते हैं, वो यहाँ से सेट कर सकते हैं सिक्योर्ड बनाने के लिए। इसके बाद अबाउट में आप वर्जन को फाइंड आउट कर सकते हैं और आपकी वॉच का नाम लिखा आ जाएगा और मैक एड्रेस आएगा। देन रिबूट, वॉच को रिस्टार्ट करने के लिए रिस्टोर फैक्ट्री सेटिंग, वॉच को अगर आपने क्लीन करना है और कंपनी फैक्ट्री सेटिंग में आपने कन्वर्ट करना है तो रिस्टोर फैक्ट्री सेटिंग। शटडाउन से आपकी वॉच शटडाउन हो जाएगी। अब आएँगे इससे बाहर। देन आप यहाँ से स्लाइड करेंगे इस तरफ को तो आपको यहाँ पे दिखा रहा है स्प्लिट स्क्रीन है ये। यहाँ पे आपको जो कॉमन यूज एप्लीकेशन टैब है वो दिखा रहा है। यहाँ पे सेटिंग का आ रहा है क्योंकि मैंने अभी ज्यादातर यही यूज किया है। इसके बाद है एसओएस, यानी ये ब्लूटूथ कॉलिंग के लिए फीचर है, और क्लिक द स्कैन कोड, ये स्कैन कोड करने के लिए लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप डायरेक्टली कर सकते हैं। इसके बाद आप इस तरफ से कुछ स्लाइड करेंगे, सबसे पहले आएगा हार्ट रेट सेंसर, ये आप देख सकते हैं हार्ट रेट ऑन हो गया। इसके अलावा आता है डेटा फीचर्स, यानी आपने जो एक्टिविटीज की हैं वो सब इसमें इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएँगी। इसके बाद आता है वेदर फीचर्स। वेदर फीचर्स में आपको करंट वेदर दिखाएगा जो आपने लोकेशन सेलेक्ट की हुई है। ऐड कंपोनेंट में जाएँगे तो आप किसी भी कंपोनेंट को ऐड और डिलीट कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद आते हैं हम स्लाइड करते हैं अपर साइड में। अपर साइड में स्लाइड करने से आपको मैसेजेस जो नोटिफिकेशन आपने सेलेक्ट किए हुए हैं वो सभी नोटिफिकेशन आपको रिसीव होंगे। अब आती है बात वॉच के फीचर्स की। सबसे पहला जो फीचर्स है काउंटडाउन फीचर्स है, यानी आप यहाँ से कोई भी एक्टिविटीज के लिए काउंटडाउन कर सकते हैं। इसके बाद आता है बीपी फीचर्स, आप अपना बीपी करंट बीपी चेक कर सकते हैं। ये भी वॉच वियर करने के बाद ही आपको डिस्प्ले होगा। हार्ट रेट सेंसर इसके साथ वर्कआउट करना शुरू हो जाता है। ये है ब्रीथ फीचर, यानी आपने एक्सरसाइज करनी है तो सांस को लेना और छोड़ना, इनहेल्स और एक्सहेल, आप ये इसके अकॉर्डिंगली करेंगे तो आपका जो है फिट एंड फाइन रहेंगे। इसके बाद आता है ब्राइटनेस का फीचर्स, यहाँ से आप ब्राइटनेस को कम ज्यादा कर सकते हैं। देन कैलकुलेटर फीचर्स है, कैलकुलेटर आप यूज कर सकते हैं यहाँ से, सॉरी भूल जाता हूँ। इसके बाद कैमरा फीचर्स है, इसके लिए आपको रिमोट एक्सेस चाहिए, यानी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और एप्लीकेशन चाहिए। इसके बाद आता है ब्राइट स्क्रीन ड्यूरेशन, यहाँ से आप स्क्रीन की ड्यूरेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं ब्राइटनेस के लिए। एंड देन आता है डेटा फीचर्स है, ये आपने आगे देखा हुआ है इसलिए इसको नहीं खोलते। इसके बाद आता है sleep mode, sorry don't disturb, don't disturb को यहाँ से आप इनेबल करके फीचर्स का आनंद ले सकते हैं। इसके बाद आता है heart rate sensor, heart rate sensor का मैंने ऑलरेडी आपको बताया, ये बारकोड स्कैन करने का फीचर्स है। इसके बाद है मैसेजेस नोटिफिकेशंस के लिए।
Then mat features ये मैंने कभी यूज़ नहीं किया हुआ, इसलिए मैं इसके बारे में नहीं जानता। इसके बाद है म्यूज़िक ये आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के बाद जो मोबाइल का म्यूज़िक है वो उसका आनंद ले सकते हैं। इसके बाद है शट डाउन एंड then है ब्लूटूथ कॉलर ये फीचर्स को ऑन करने के बाद आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटीज के साथ वॉच में कॉलिंग फीचर्स का आनंद ले सकते हैं। देन प्रेशर फीचर्स है, ये भी मैंने कभी यूज़ नहीं किया हुआ, इसलिए मैं इसके बारे में नहीं जानता। प्रेशर फीचर के बाद क्लॉक फीचर्स है, क्लॉक का ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है। ये रिबूट फीचर्स है, रिबूट के बाद आपको मिलता है यहाँ पे सेटिंग सेटिंग को आप ऑन करके जो सेटिंग्स फीचर है उसमें जितनी भी आपने सेटिंग करनी है वो सब कर सकते हैं। इसके बाद आता है स्पोर्ट्स का। स्पोर्ट्स में आपको आउटडोर स्पोर्ट्स जितने भी हैं वो आप यहाँ से रन करके उसकी एक्टिविटीज को परफॉर्म कर सकते हैं। इसके बाद ये साउंड है, साउंड को कम ज़्यादा वाइब्रेशन को सेट करना है, ये यहाँ से कर सकते हैं। ये इंडोर एक्टिविटीज के लिए, जैसे भी आपने किसी भी इंडोर एक्टिविटीज को करना हो, जैसे स्विमिंग पूल लगा लीजिए, ये आप ऑन कर देंगे इसको वियर करके, तो आप जितनी भी आपकी कैलोरीज कितनी बर्न हुई है, कितना आपका हार्ट रेट है, कितने आपने किलोमीटर्स रन जो भी एक्टिविटीज परफॉर्म की है, वो सब आपको यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। देन इसके बाद आता है नाइट मोड। तो यहाँ से आप स्लीपिंग कितने आवर्स आपने स्लीप किया है, यानी नींद आपने ली है, वो सब यहाँ से जान सकते हैं। इसके बाद एसओएस यानी ब्लूटूथ कॉलिंग का ही है। ये है ऑक्सीजन फीचर्स, आप इसे वियर करेंगे तो ये आपकी बॉडी में कितनी ऑक्सीजन की मात्रा है, करंट, वो सब आपको बताता है। इसके बाद जो फीचर्स हैं ये same to same as it is features हैं। ये है वेदर फीचर्स, बाकी सभी फीचर्स आपको पहले ही मैंने गाइड कर दिया हो, तो ये इसके फीचर्स हैं सभी। अब इसके बारे में बात करते हैं एप्लीकेशंस की। तो मैं आपको पहले बता दूं, इसके लिए प्ले स्टोर में जाना है और आपने एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है वियर फिट प्रो। मैंने ऑलरेडी इसको एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया हुआ है। ये application H W sixteen twelve और कई अदर वॉचेस में भी वर्कआउट करती है। यहाँ से आपने डिवाइस को फाइंड आउट करना है। मैं आपको बता दूं, आप ऐड डिवाइस या फिर यहाँ से बारकोड स्कैन करके डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं। ये एच डब्ल्यू ट्वेल्व वॉच है, मैं इसको यहाँ से डन कर देता हूँ। दोस्तों, अगर आप एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं और आपको ये मैसेज आता है न्यू वर्जन अपडेट, ये आपके वॉच का जो फर्मवेयर है उसके वर्जन को डिटेक्ट करता है। अगर आपका फर्मवेयर ओल्ड वर्जन का है तो आपको ये फर्मवेयर को अपडेट करना ज़रूरी होता है, क्योंकि फर्मवेयर अपडेट के साथ कई बग्स जो होते हैं वो फिक्स आउट किए होते हैं। तो आप इसको अपडेट कर लीजिए। आप जैसे इसे अपडेट को रन करेंगे, यहाँ पे अपडेट की पूरी इंफॉर्मेशन लिखी होती है कि कौन सा वो वर्जन आया है, तो आप यहाँ से इसे अपडेट कर लीजिए। डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया, अपग्रेडिंग का प्रोसेस शुरू हो गया यहाँ पे।
जैसे दोस्तों आपकी अपग्रेडेशन स्टार्ट हो जाती है और कंप्लीट नहीं होती जब तक आपने मोबाइल की एप्लीकेशंस को मिनिमाइज नहीं करना है। और साथ ही साथ आपने अप, आपकी वॉच पे ये साइन डिस्प्ले होता है, तब आपको मतलब घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ अपडेशन का साइन है। जब तक ये कंप्लीट नहीं होता आपने अपनी वॉच को भी छेड़ना नहीं है और इसको स्टार्ट रीबूट करने की कोशिश मत कीजिएगा, इधर आपकी वॉच करप्ट होने के चांसेस होते हैं। तो वेट कर लेते हैं इसको। ये देखिए अभी अपग्रेडेशन कंप्लीट हो गया और यहाँ वॉच भी रिस्टार्ट हो गई है और रिस्टार्ट होते ही इसका वॉलपेपर भी चेंज हो गया है। तो अभी देख लेते हैं वॉलपेपर में कुछ और चेंजेस आई है या नहीं। तो नहीं, बाकी सब ठीक है, ये ऑटोमेटिकली इसका वॉलपेपर चेंज हो गया, कोई बात नहीं है। तो अभी हम एप्लीकेशंस में जाते हैं और इसमें जो सबसे पहला फीचर आता है वो आता है वॉच फेसेस, यानी आप इसमें जो भी फेस इंस्टॉल करना चाहें वो कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट वाले भी मेंशनड है और पेड भी मेंशनड है, तो आप आपके ऊपर डिपेंड है आप कौन से वाले चूज करते हैं। जो भी आपने इंस्टॉल करना है आप उसको सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से डाउनलोड कर दीजिए। जैसे ही आपने अपग्रेडेशन वाला साइन देखा था वैसे ही डाउनलोड में भी साइन आएगा और अपडेट कंप्लीट होने पे वॉलपेपर आपकी वॉच पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। ये है कस्टम वॉलपेपर फीचर्स। यहाँ से आपने ऐड करना है, जो भी आपने वॉलपेपर को सिलेक्ट करेंगे वो वॉलपेपर यहाँ से लगा देंगे। सपोज मैं इसको ऐड करता हूँ तो मुझे जितना चाहिए होगा मैं उतना इसको सिलेक्ट कर लूंगा, क्रॉप कर देता हूँ, ये वॉलपेपर आपकी वॉच पे डिस्प्ले हो जाएगा। अब आपने टाइम जो है, टाइम कौन से कलर में सेलेक्ट करना है और उसकी पोजीशन क्या रखनी है, ये आप यहाँ से सिलेक्ट करके इंस्टॉलेशन बटन को प्रेस करेंगे तो वॉलपेपर आपकी वॉच पे इंस्टॉल्ड हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट फीचर्स है इसमें वेदर रिपोर्ट। वेदर रिपोर्ट ये जैसे ही आपने वॉच को कनेक्ट किया वो वेदर रिपोर्ट ऑलरेडी इनेबल्ड होती है और आपकी जो करंट लोकेशन है उसका वेदर आपके मोबाइल पे डिस्प्ले हो जाएगा। इसके बाद है नोटिफिकेशन टैब्स, जो आप टैब्स को यानी जो आप नोटिफिकेशंस को इनेबल करेंगे वो नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे आना शुरू हो जाएगा। इसमें फेसबुक है, जीमेल है, व्हाट्सएप है, एसएमएस है एंड फोन है। तो यहाँ से आपने बस वन बाय वन इनको ऑन कर देना है। ये नोटिफिकेशंस के लिए। इसके बाद आता है अलार्म, तो आप यहाँ से अलार्म सेलेक्ट कर सकते हैं। ये आपके स्टडीज के लिए और आपकी जो डेली एक्टिविटीज है उसके लिए बहुत ही लाभदायक है। ये रिमाइंडर है, आप यहाँ से रिमाइंडर ऐड कर सकते हैं। ये आपकी हेल्थ के लिए और आपकी जो वर्किंग है उसके लिए बहुत ही बेनिफिट रखता है। टेकिंग ए पिक्चर्स, आपने इस फीचर्स के माध्यम से मोबाइल से जो फोटो क्लिक करनी हो तो वॉच को शेक करके आप फोटो को क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आता है फाइंड डिवाइस, ये डिवाइस को फाइंड करने के लिए ये फीचर्स होता है। इसके बाद आता है अदर सेटिंग में आपको दो टैब दिखते हैं, raise your wrist and 12 hours clock setting. आप यहाँ से इसे इनेबल कर देंगे तो 24 आवर की जगह 12 आवर की सेटिंग आपके मोबाइल पे इनेबल्ड होगी होगी।
तो ये फीचर्स हैं। इसके बाद आता है फेवरेट कॉन्टैक्ट। आप इस फेवरेट कॉन्टैक्ट के फीचर्स के माध्यम से अपने जो फेवरेट कॉन्टैक्ट्स है, यानी आपके फैमिली कॉन्टैक्ट्स हैं, आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसमें ट्रबल शूटिंग फीचर्स है, फर्मवेयर अपग्रेड, अभी मैंने फर्मवेयर अपग्रेड कर दिया है। इधर यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, अगर आपका फर्मवेयर ओल्ड है तो यहाँ से आपको फाइंड आउट करके अपडेट पे क्लिक करेंगे तो फर्मवेयर आपके मोबाइल पर अपग्रेड हो जाएगा। ये बग फिक्स करता है और आपके लिए काफी बेनिफिट होता है। इसके बाद है फैक्ट्री सेटिंग रिस्टोर, तो ये भी मैंने आपको बताया। डिलीट करंट डिवाइस, आप यहाँ से डिवाइस को डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें टैब है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में आपने जो भी एक्सरसाइज की है उनकी सब रिपोर्ट यहाँ पे शो होती है और यहाँ से आप इसे रन भी कर सकते हैं। इसके बाद आता है होम। होम में आपको वो डेटा मिलता है जो आपने मोबाइल्स में एक्टिविटीज की होती हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर आपने चेक किया है उसकी रिपोर्ट आएगी, जो ऑक्सीजन है उसकी रिपोर्ट आएगी, हार्ट रेट सेंसर की रिपोर्ट आएगी, स्लीप आप कितने आवर्स आपने अपनी नींद को लिया है वो सब आपको यहाँ पे मिलेगा, वेट, स्पोर्ट का रिकॉर्ड। इसके बाद मतलब ये सब जो एक्टिविटीज हैं, डेली एक्टिविटीज हैं, वो आप यहाँ से फाइंड आउट करके इसका लाभ ले सकते हैं। तो मैंने आपको वियर फिट प्रो की एप्लीकेशंस के बारे में भी बता दिया और इसके अलावा वॉच के फीचर्स के बारे में भी बता दिया। लास्ट वन मैं आपको बता देता हूँ, वो है ब्लूटूथ कनेक्टिविटीज। यानी आपने वॉच को माध्यम से कॉल करना है या कॉल को रिसीव करना है तो करना क्या आपको पहले यहाँ से ब्लूटूथ को फाइंड आउट करना है, पेयर न्यू डिवाइस, यहाँ पे आपको कुछ डिवाइस शो होंगी। इस ब्लूटूथ कनेक्टिविटीज के लिए सबसे जरूरी बात मैंने पहले ही आपको बताई थी कि ये फीचर्स इनेबल होना जरूरी है। ये आपको एच डब्ल्यू ट्वेल्व कॉल का साइन दिखा रहा है। यहाँ पे आपको दो डिवाइस दिखाएँगी, एच डब्ल्यू ट्वेल्व और एच डब्ल्यू ट्वेल्व कॉल, जिन पे ये ब्लूटूथ, ये ब्लूटूथ का साइन बना हुआ है। ये आपने इस पे क्लिक करना है, पेयर कर देना है। ये कनेक्टिविटीज के बाद आपकी कॉल वर्क करनी शुरू कर देगी। ये देखिए, अब हमने करना क्या है, एक नंबर ट्राई करना है, 198। ये मेरा बड़ा फेवरेट नंबर है, कस्टमर केयर का नंबर है, बात कर लेते हैं भैया।
Welcome to Jio Punjabi ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਨੱਪੋ, हिंदी के लिए दो दबाएं।
तो ये मैंने आपको कॉलिंग फीचर्स का क्लियर कर दिया। अब एक और, आपने म्यूजिक चलाना है। म्यूजिक भी मेरा एक फेवरेट पार्ट है। म्यूजिक चलाना है आपने, तो ये मैं यहाँ से कोई म्यूजिक सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने अभी इसे म्यूट किया तो एक बार फिर से प्ले कर देते हैं। यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हैं म्यूजिक को। ये देखिए साथ साथ में म्यूजिक चेंज हो जाएगा। तो ये प्रोसीजर है आपकी वॉच को यूज करने का और इसके फीचर्स को आनंद लेने का। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much.